नमस्कार एक समय था कि अपहरण की घटनाएं आम हो गई थी लोग दहशत में रहते थे अपहरण के बढ़ते मामलों को देखते हुए बॉली वूड में इस पर कई फिल्में भी बनी फिल्में हिट भी हो गई वक्त बदला, चीजें बदली लेकिन नहीं बदले तो हालात आज भी बिहार हो या फिर जारखंड अपहरण के मामले लगातार सामने आ रहे हैं पुलिस भी अपनी तरफ से कोशिश करती है वहीं जब पुलिस अपनी तरफ से कोशिश करती है तो फिर उसके परिणाम भी सामने आते हैं अपराद पर लगाम भी लगता है लेकिन अपराद का केवल एक पहलू नहीं होता कुछ लोग रिस्ते बनाकर अपराद को अंजाम देते हैं उन रिस्तों को कलंकित करते हैं और बात जब अपराद की होती है तो गोली की भी होती है तो फिर ये तो सब जानते हैं कि गोली किसी इन्सान को नहीं पहचानती वो तो जब चलती है तो सिर्फ मातम ही लाती है और वही गोली जब कानून के हाथ से चलती है तो माजरा कुछ और होता है तो चलिए इन्हीं सब बातों के साथ शुरू करते हैं पुर्विया क्राइम इस्पेशल कानून की किताब में जुर्म के लिए सजादर्ज है ये सजा इसलिए दी जाती है ताकि अपराधियों में डर पैदा हो और वो जुर्म करने से बा जाएं लेकिन लगता है कि अब अपराधियों को जुर्म करने से डर ही नहीं लगता वो किसी से खौफ नहीं खाते क्योंकि अगर वो खौफ खाते तो फिर जुर्म ही नहीं होता लेकिन जुर्म हो रहे हैं गड़वा में एक बैंक कर्मी का अपहरण कर लिया जाता है क्या है पुरा मामला आप खुद देखिए अपरादी हुए बेखौफ बैंक कर्मी का अपहरण देशत में है पूरा परिवार अपहरण करताओने की फिरौती की माग गड़वा जिले में अपरादियों के होसले बढ़ते ही जा रहे है उन्हें पुलिस प्रशासन का खौफ नहीं है अगर होता तो अपरादी एक बैंक कर्मी का अपहरणा नहीं करते है मामला धूर की प्रखंट का है ये परिवार सदमे में है और हो भी क्यों ना इस परिवार का एक सदस्य बीती राद से घायब है अभी तक जैनिल पांडे का कुल पता नहीं चाज़ सका है जैनिल पांडे वरांचल ग्रामिन बैंक में कैशेर का काम करते हैं ये तस्वीर जैनिल पांडे की है परिवार वाले दहशत में पूरे घर में एक अजीब से खामोशी चाई हुई है परिवार के लोग कुछ बोलना नहीं चाहते उन्हें डर है कि अभरण करता जैनिल पांडे को कुछ नुकसान न पहुचा दे इस वारदात को तब अंजाम दिया गया था जब जैनिल पांडे बैंक से अपने घर लोट रहे थे उनके साथ बैंक का चपरासी भी मौजूद था रास्ते में अपराधियों ने गनियारी गाम के पास दोनों का अभरण कर लिया लेकिन अभरण करताओं ने चपरासी के हाथ पैर बांद कर उसे छोड़ दिया और कैशे जैनिल पांडे को अपने साथ ले गए चपरासी ने इस मामने की जानकारी पुलिस को दी जब काफी देर के बाद भी जैनिल घर नहीं पहुंचे तो परिवार वाले काफी चिंतित होने लगे परिजनों ने बैंक के स्टाफ से पता करना शुरू किया तो पता चला कि अपहरण किया जा चुका है इतना सुनते ही घर वालों के पैरों के नीचे की जमीन खिसक गए इसके बाद रात के बारा बजे घर में फोन की घंटी बसती है ये फोन अपहरण करताओ का था सुत्रों की माने तो अपहरण करताओं ने फोन पर फिरोथी की मांगी लेकिन परिवार वाले कुछ भी बोलने से कत्रा रहे है दरसल अपहरण करताओं ने धंकी दी है कि किसी को बताने पर जैनिल को जान से मार दिया जाएगा लेहाजा परिवार वाले चुपी लगाए है घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस हरकत में आ जाती है पुलिस ने तुरंट छापे मारे शुरू कर दी पुलिस का दावा है कि जल्दी जैनिल को अपरादियों के कबजे से छुड़ा लिया जाएगा वनांचल ग्रामिन बैंक के इंपलाई का अपरहन कर लिया गया है पुलिस इस मामने की जांस तेजी से कर रही है उमीद है कि जल्दी जैनिल अपने घर पर होंगे और अपरादियों के साजिश धरी की धरी रह जाएगी चंदन कशब जे मिडिया गड़वा ये तो था अपरादियों के बढ़ते मनोबल की बात लेकिन अगर पुलिस सतर्ख हो जाए तो अपराद के ग्राफ पर लगाम लगाने में कोई दिक्कत नहीं होगी मोतिहारी में पुलिस की सक्रियता से अपराद होने के पहले ही अपरादी गिरफ्त में आ गया है पुलिस ने नाकाम की बैंक डगए थी अपरादियों को रंगे हाथ किया गिरफ्तार मोतिहारी पुलिस को मिली बड़ी काम्याबी हथियारों के साथ अपरादी गिरफ्तार पुलिस की हिरासत में दिख रहे इन अपरादियों के रादे खतरनाक थे इन अपराधियों ने बैंक को अपना निशाना बनाया था लेकिन पुलिस अपराधियों और बैंक के बीच में आ गई और अपराधियों के रादे धरे के धरे रहे ये मामला मोतिहारी जिले के चरया थाने का है इलाके के चिरया बाजार में स्टेट बैंक आफ इंडिया की ब्रांच है बैंक अपराधियों के निशाने पर था बैंक को लूटने चार अपराधी हतियारों के साथ पहुँच चुके थे लेकिन इतर पुलिस को इसकी भनक लग चुकी थी पुलिस ने अपना जाल बिछा रखा था बैंक के गेट पर ही पुलिस ने अपराधियों को गिरफतार कर लिया गिरफतार अपराधियों में से दो श्रिभर्जी लेके हैं और दो मोतिहारी का रहने वाला है आपको पता दें कि गिरफतार अप राधियों में उनका सरगना बुलेट सिंग भी शामिल है बुलेट सिंग के उपर कई मामले दर्ज हैं इतना ही नहीं उसके गैंग के बाकी तीन लोगों के उपर भी कई मामले चल रहे हैं प्राध करने की उज़ना बनाये हुए थे और एक CSP से कुछ लोग पैसा लेकर आने वाले थे चरहिया SBI में जबा करने के लिए उनको ये लोग सार्डिट कर रहे हैं पुलिस ने एक बड़ी वारदात को होने से पहले ही रोक दिया ये पुलिस के लिए बड़ी काम्यावी मानी जा रही है पंकश कुमार, Z Media मोधिहारी फिलहाल वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रीक का ब्रेक के बाद पुरोईया क्राइमे स्पेशल में स्वागत है आपका गोलियां चलती हैं दोनों तरब से ये पुलिस और नकसली के बीच मुटभेड थी लेकिन एक गोली का शिकार गाउवाला हो जाता है पल भर में ही उसके दुनिया मिट जाती है खत्म हो जाती है लेकिन अब सवाल ये है कि खाकी और लाला तंक के बीच मुटभेड में मारे गए वैक्टी का आखिर कर क्या कसूर था क्या करके हम लो जीएंगे क्या हो क्या रहा था मुटभेड में पता हम लोग को जाती है तो क्या कोई बात नहीं इसको दर्वाजा में गोली लगा है यह दर्थ है उस महिला के जिसके परिवार का एक शाख्स इस दुनिया को छोड़ गया अब वो कभी नहीं आएगा लेकिन सवाल उसके रुखसती को लेकर है वो शख्स एक गोली का निशाना बनता है और फिर उसकी मौत हो जाती है परिवार में मातम चा जाता है यह वाक्या है गुमला जिले के चैनपूर थाना इलाके का यहां के घोर घटी गाओं में पुलिस और नकसलियों के बीच बुदवार को मुठभेड होती है चार घंटे चले मुठभेड में कई राउंड फारिंग होती है लेकिन इस फारिंग का शिकार होता है गाओं का एक युवक इसका नकसलियों से कोई संबन नहीं था लेकिन कहते हैं कि जंग में गोली किसी को पहचानती नहीं पुलिस के मुताबिक युवक को बचानी की पूरी कोशिश की गई लेकिन इसमें सफलता नहीं मिल सकी और युवक की मौत हो जाती है रांची से हलिकॉप्टर के आने तक गायल युवक की इंतजार नहीं कर सका और हलिकॉप्टर के आने से पहले ही वो दम तोड़ देता है पुलिस की जो मुट चल रही थी पुलिस गाओं के तरब से थी और पहाड़ियों की तलहटी में उगरवादी वहों से फाइरिंग कर रहे थे ग्रामीन भी गाओं में था इसलिए असपस्ट है कि उगरवादी दोरा चलाई गई गूली ही ग्रामीन को लगी उसे पुलिस की गाड़ी से इलाज के लिए चैनपूर असपताल में लाया गया चैनपूर असपताल में प्राध्मक चिकितसा के बाद उसे रेफर भी किया गया तब तक करांची से उसको लेने के लिए हेलिकॉप्टर भी लाया गया लेकिन एक निर्दोश जिंदगी वक्त से पहले ही दुनिया से रुखसत होगी उकेश कुपार सोनी, Zee Media, Gumla हलाकि इस मुटभेड में एक गाउवाले की मौत हो जाती है लेकिन पुलिस के हाट सफलता भी लगती है पुलिस ने मुटभेड के बाद तीन नकसलियों को गिरफतार किया है इनमें वो नकसली भी शामिल हैं जिसके उपर सरकार ने 10 लाख रुपए का इनाम खोशित किया है लगता है कि जारगन में नकसलियों के लिए बुरे दिन आ गए है मंगलवार का दिन नकसलियों के लिए भारी पड़ा पुलिस के साथ मुटभेड में बारा नकसलि मारे गए तो वहीं बुदवार का दिन भी नकसलियों के लिए बुरा ही रहा गुमला जिले के चैनपूर धाना इलाके के गोरगटी गाउं में पुलिस और नकसलियों के बीच मुटबेड हुई ये मुटबेड करीब चार घंटे तक चली पुलिस को इस मुटबेड के बाद भारी सफलता हाथ लगी पुलिस ने दस लाक के इनामी नकसली को गिरफ़तार करने में सफलता पाई पुलिस के इस आपरेशन में तीन नकसली हाथ लगे गिरफ़तार नकसलियों में सब जोनल कमांडर, प्रसाद लकडा और फरशोक जी भी शामिल है लकडा के गिरफतारी complete पुलिस के लिए बड़ी खामयाभी मानी जा रही है सरकार ने उसके उपर 10 लाख का इनाम घुशेद कर रखा था पुलिस ने नकसलीों के पास बारी मात्रा में हथ्यार भी बरामत किये बरामद हथियारों में 6 राइफल, भारी मात्रा में कार्तूस, एक हैंड ग्रिनेट, प्रेशर बंप और नकसली साहित्ते भी बरामद किये गए हैं जिसमें तीन उगरवादी गिरफतार किये गए, जोर्नल कमांडर जिस पर दस लाग रुपे से उपर का रिवार्ड है, प्रसाद लखड़ा, उसके साथ फ्रांसिस टोपो और जीवन लखड़ा तीन की गिरफतारी हुई, शाह रेगुलर हथियार बरामद किये गए राइफल जिसमें पुलिस की लूटी गई राइफलें भी हैं, तीन सो रहों गूलियां भी बरामद की गई, दरजन से अधिक IED बरामद किये गए हैं, और ग्रिनेर बरामद किये गए हैं, ये सारी कार्जवाई एक छोटी सी टीम ने काफे बहादुरी से कि पुलिस को मंगलवार के दिन भी भारी सफलता हाथ लगी थी सोमवार की रात को पुलिस और नकसलियों के बीच मुटभेड हुई थी इस मुटभेड में नकसलियों का जोनल कमांडर आरके जी उर्फ डॉक्टर मारा गया था इसके साथ बारा नकसली मारे गये थी पुलिस के लिए इस सफलता को एक बड़ी उपलब धिमाना गया सुबह के मुख्यमंत्री और पुलिस के मुख्या ने भी इस सफलता पर जिले के पुलिस करिमयों को बधाई थी इस घटना के अगले ही दिल पुलिस को गुमला में सफलता मिलती है दस लाग का इनामी नकसली गिरफतार होता है लेकि लगतार मिल रही सफलता के बाद अब पुलिस को सावधान रहने की जरूरत है जाहिर है अब नकसली इसके बाद पलटवार करेंगे वो पुलिस बल्ग अपना निशाना बना सकते हैं लेहाजा जरूरत है जैदा सावधान रहने की मुकेश कुमार सोनी, Z-Media, गुमला रिस्तों की मर्यादा को किसने किया तार-तार दिखाएंगे भी लेकिन एक छोटे से ब्रीक के बाद ब्रीक के बाद एक बरफिर से पुर्वईय क्राइम स्पेशल में स्वागत है आपका रिस्ते बनते हैं, उनकी मर्यादा होती है लेकिन फिर रिस्ते बिगडने भी लगते हैं मर्यादाएं तूटने लगती हैं और दरकने लगता है लोगों का विश्वास और जब रिस्तों की मर्यादा पवित्र हो, वो गुरू और शिस्ते का हो और वो मर्यादा और रिस्ते को तार करता हो तो फिर भरूसा भी डिगने लगता है प्यार करना कोई गुनाह नहीं है लेकिन जब एक स्कूल का टीचर अपनी स्टुडेंट के साथ दिल लगा बैठे तो फिर आप क्या कहेंगे जिहां ये चौका देने वाली खबर मधेपुरा से सामने आई है इस खबर के सामने आने के बाद इलाके के लोगों में भी चर्चा आम हो चुकी है लेकिन हम आपको बता दें कि मामला केवल इतना ही नहीं है मामला इस ते कहीं आगे का है एक हाई स्कूल के टीचर ने अपने ही स्कूल की एक छात्रा को पहले तो प्यार के जाल में फटाया ये मामला बिहारी गंस्थाना इलाके का है छात्रा दस्वी क्लास में पढ़ती थी प्यार के जाल में फ़ताने के बाद पीचर ने छात्रा को शादी का जहासा भी दिया इतना ही नहीं उस धैवान पीचर ने शादी का जहासा दे कर अपनी ही छात्रा के साथ लगतार यौन शुर्शन भी किया लेकिन इस बीच दोनों के रिस्टों की जानकारी आत्रा के पिता को लग गई मामला गंभीर था लेकिन इस बारे में बात की इसके बाद साथ लाख रुपए दहेज की रकम देने के बाद दोनों की शादी पर सहमती बनी अभी तक लग रहा था कि मामला संभल गया है एक बड़ी मुसिबत टल गई है लेकिन आगे अभी कुछ और ही कहानी बाकी थी अब दहेज की रकम बढ़ा कर 10 लाख रुपए कर दी गई छात्रा के पिता परिशान हो गये लेकिन आपने कहावट सुनी होगी कि मरता क्या न करता छात्रा के पिता ने इस पर भी अपनी सामती जता दी लेकिन इसके बाद भी पीचर ने शादी करने से साफ इंकार कर दिया है अवेड कंप तहना है तो उसका बनी जाने जह गला हो तो जाने करे तो पुछ ऐसा भोते रहे पिर उसके बाद फिर जब इमकर दो गाय हो इसके यह तो उसके I mean आघ़ पका के पांगि ये ने बन गdessंगा तिया गोले है कि वह कूछ दीन की बात में पनी ममई पाप के बताई तो पापा उसके हुआ कर पापा के राखित गतीन लूत वार टाहिए तो बताई तो पापा वबनए इत कॉइन के दिये राना के बने हो करें दोिसी हुआ का नилась कुए विसी हुआ एख्षा एख्षा लाचार पिता के सामने से जमीन खिसक गई थी ठकार कर लड़की के पिता ने अब पुलिस की मदद लेना ज़रूरी समझा मैयाई की गुहार लेकर लाचार पिता मध्यपुरा के स्पी के पास पहुंचे एसपी ने जल्द जाच कर दोसियों के खिलाफ कारवाई करने की भी बात कही है बहरहाल अब मामला फुलिस के पाले में है पुलिस जाच के बाद आरोकियों के खिलाफ कारवाई की जाएगी लेकिन इन सब के बीच इश्क और विश्वाफ इन दोनों के बुनियाद जरूर दरग गई है शंकर कुमार, दी मीडिया, मध्यपुरा और इसी के साथ पुरोईय क्राइम स्पेशल में आज बस इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात, नमस्कार झाल